केप्टेंसी टास्क में क्या फुकरा जीया से मदद मांग रहा है और क्या जीया करेगी फुकरा की मदद आखिरकार किस तरीके से अब यहां पर केप्टेंसी टास्क में पूरा घर डिवाइड़ लग रहा है एक तरफ फुकरा है एक तरफ पूजा भट इन दोनों की बास्केट में घरवाले फ्रूट्स डालेंगे और अपनी बास्केट को प्रोटेक्ट करना सिर्फ और सिरफ कॉंटेस्टेंट की जिम्मेदारी होगी टास्के शुरू होने से पहले ही फुकरा ने जिया से कहा कि मुझे विश्वास है इस बार तुम्हेरा साथ देगी और धोकार नहीं देगी यानि कि फुकरा जो है चाहता है कि जिया कैप्टेंसी के टास्क में उसकी मदद करे क्योंकि अगर वो ये टास्क जीत जाता है तो वो सीधे-सीधे फिनाले में पहुँच जाएगा अब यहां जिस तरीके से बास्केट को प्रोटेक्ट करने के लिए लडाईयां चल रही हैं जैड और अविनाश मिलकर फुकरा की बास्केट गिराने की कोशिश कर रहे हैं वहीं पूजा भट की बास्केट गिराने की कोशिश मनीशा कर रही है एल्विस जो है पूजा भट के जादा करीब नहीं जा रहा और टास के शुरुवात में ही ये लोग आपस में डिसकस करते नजर आये थे कि पूजा भट फीमेल हैं हम बहुत जादा जो है उनके साथ बल का परियोग भी नहीं कर पाएंगे तो ये एक benefit पूजा भट को मिल रहा है जहांपस सिर्फ मनीशा है उनकी basket को निकालने के लिए और fruits निकालने के लिए वहीं फुकरा की basket पर एक साथ जैड बेबी का अविनाश सब तूट पड़े हैं तो आपको क्या लगता है कि क्या मुश्किल हो जाएगा ऐसी situation में फुकरा के लिए ये टास जीतना या फिर वाकई में फुकरा कर दिखाएंगे आप क्या कहना चाहेंगे कमेंट में अपनी राय लिख कर जरूर बताएं